हेलो डॉक्टर्स कैसे हो आप सभी स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर यॉर्स मडिकोज लादरी में मैं इस वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट निमोनिक्स के बादे में डिसकस करने वाला हूं जो और्थोपेडिक से रिलेटेड है मान लीजिए आपके OPD में कोई पेशेंट आता है जो लिम्पिंग चाहिए मतलब कि वो पैर से चलने सकता है उसको चलने में कोई तकलीफ हो दिये अर उसके पर में कोई प्रीच अंडिया तो हम क्या इंवेष्टिकेशन करेंगे उसके उपर एक निमोनिक है वो रिमोनिक है क्रिस्मस से क्रिस मतलब ex-mas-mas M a s हमक्या इंवेष्टिकेशन करेंगे क्या नहीं करेंगे तो जब भी ऐसा कोई patient आता है OPD पर हमादे तो उसमें हम जो पहला investigation करते हैं उसके बाद हम करते हैं MRI तो इसलिए हमें X से X से पाता चल गया है M से MRI A से होता है दो चीजे एक aspiration होता है दुस्सा होता है arthroscopy aspiration मतलब कि हम कब करेंगे अगर हमें कोई inflammation या को infection हमें देखना हो था हम aspiration करेंगे और arthroscopy हम तभी करेंगे जब को trauma का condition हमें देखने मिलेगा या हमें उसको evaluate करना है और S मतलब होता है swelling in a joint तो यह Christmas जो हम मतलब की MRI aspiration या arthroscopy यह हम तीनों करेंगे किस चीज में swelling of limb में तो यह एक मेरा निमोनिक रहा है जो आपके कई problem solve करने में आसान रहेगा कई MCQ solve करने में आसान होगा thank you so much guys